ऐसा लग रहा है कि modi जी के अच्छे दिन चले गए। दो सौ चालीस पर केवल नरेंद्र modi नहीं आए हैं, बल्कि बहुत कुछ ऐसा आया है जो नरेंद्र modi को कभी देखने को नहीं मिला। एक तरफ नरेंद्र modi इस वक्त में अमेरिका दौरे पर हैं और अमेरिका दौरे पर जो बाइडेन के साथ में जब उनकी मुलाकात हुई, सामने पत्रकार बैठे हुए थे और कुछ ऐसी स्थिति, अटपटी स्थिति पैदा हो गई कि modi जी असहज हो गए। इस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर कभी modi जी के सामने स्थिति आई नहीं और इसीलिए modi जी वहां पर अनकंफर्टेबल फील हो गए। आपको बताऊंगा कि कैसे ये पूरा माजरा हुआ, जो बाइडेन ने क्या बोल दिया। एक दूसरी स्थिति और पैदा हुई और वो थी भारत के अंदर। भारत में modi जी के मंत्री, कैबिनेट मंत्री, वो एक मंच पर थे और उस मंच पर योगी के दो मंत्री थे। दोनों आपस में भिड़े आत भिड़े नहीं, लेकिन कोई कसर भी बाकी नहीं रही। जबरदस्त बहस हो गई। modi जी के मंत्री का भाषण चल रहा था, जयंत चौधरी का भाषण, और उन्हीं के मंच पर दो नेता, अनिल कुमार और अग्रवाल साहब, दो नेता आपस में गुत्थम गुत्था नहीं हुए, लेकिन कोई कसर भी बाकी नहीं रही। तो इस पर भी, भारत की खबर पर भी आएंगे और अमेरिका की खबर पर भी बात करते हैं। अमेरिका की जरा ये तस्वीरें आप देखिए, विजुअल आप देखिए। जो बाइडेन मंच पर थे, मंच पर modi जी भी बैठे हुए थे और इसी मंच पर नरेंद्र modi को बुलाना था, लेकिन जो बाइडेन ने अपनी बात कही और उसके बाद में कहा कि अब मैं किसको बुलाऊं, किसको इंट्रोड्यूस करूं आपके सामने, modi जी का नाम बाइडेन भूल गए। और ये जो हुआ है कि modi जी का नाम बाइडेन भूल गए, ये अपने आप में दो तरीके से देखा जा सकता है। एक तो ये कि बाइडेन की स्थिति थोड़ी सी ठीक नहीं बताई जाती है और कहा जाता है कि बाइडेन मानसिक तौर पर उतने ज़्यादा स्वस्थ नहीं है, इसीलिए हो सकता है कि modi का नाम भूल गए हों। दूसरी एक स्थिति इसको देखने की ये भी हो सकती है कि modi का नाम आज इतना छोटा हो गया है कि लोग भूल जा रहे हैं। दो तरीके से आप इस खबर को, इस स्थिति को देख सकते हैं। आप सोचिए कि ये हालात पैदा हो गए हैं, इस तरीके से आज modi जी को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सामना करना पड़ रहा है। और उसके बाद में यह हुआ कि खुद modi जी जो हैं अपने आप से उठ करके चल दिए। मतलब ये कहा जाता है कि दुनिया के लोग modi जी के पलक modi जी के लिए पलक पावड़े बिछाते हैं, लेकिन यहां पर modi जी को खुद ही उठ करके जाना पड़ा। ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ बयां करती हैं।
So I want to thank you all for being here. And now, uh, who am I introducing next? Who's next?
Distinguished guests, the Prime Minister of the Republic of India.
अब इस तस्वीर से बहुत कुछ जो है वो भारत के अंदर भी और अमेरिका के अंदर भी खबरें बनी, बातें बनी, लेकिन modi जी के लिए स्थिति जो है ठीक नहीं है। एक तस्वीर मैं आपको और दिखाता हूं, एक वीडियो जरा आप देखिए। ये वीडियो देखिए आप, यहां पर ये modi जी ने खुद से वीडियो डाली है ये, और ये वीडियो है modi जी जब अमेरिका पहुंचे तो एयरपोर्ट पर कैसे उनको लोग लेने के लिए आए, फिर कैसे जो है वो भारतीय समुदाय के लोग उनसे मिल रहे हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा सुनिए आप, फिर आगे इस वीडियो को मैं सुनवाता हूं आपको। modi modi के नारे आपको थोड़ा सुनाई दे रहे होंगे। जितनी संख्या में लोग नहीं हैं उससे ज्यादा आवाज आ रही है, और इसीलिए सोशल media पर लोगों ने लिखा कि जितने लोग नहीं हैं उससे ज्यादा आवाज आ रही है। आखिरकार ये हो क्या रहा है, लोगों से ज्यादा आवाज आ रही है। क्या ये नकली तरीके से पब्लिसिटी बनाए रखने के लिए कोई नया पैंतरा गढ़ा जा रहा है? ये अपने आप में एक सवाल खड़ा हो गया कि modi जी जब गए हैं अमेरिका के अंदर, हालांकि पिछली बार आपको याद होगा जब अंजना ओम कश्यप भी गई थी, आज अंजना ओम कश्यप को नहीं लेकर के गए, मतलब दौरे पर नहीं गई, आज तक चैनल ने नहीं भेजा होगा। तो अंजना ओम कश्यप ने वहां पर एक ढोलक वाले से बात की थी कि आप यहाँ पर modi जी को सुनने के लिए आए हैं, ढोलक बजाने के लिए आए हैं। तो उन्होंने अंजना ओम कश्यप के मुंह पर कह दिया था कि मेरे को तो रुपए मिले हैं, पैसे मिले हैं और इसीलिए मैं ढोल बजा रहा हूं यहाँ पर। इतनी खरी खरी बेइज्जती कर दी थी। लेकिन अब modi जी ये अंजना ओम कश्यप को और इन सबको छोड़ करके गए हैं। अब देखिए अमेरिका के अंदर क्या स्थिति पैदा हो रही है। modi जी की एक थोड़ी सी वीडियो आप देखिए, लोगों की आवाज ज्यादा है, modi modi की संख्या कम दिखाई दे रही है। तो ये तो modi जी के साथ में हुआ विदेश के अंदर, अमेरिका में हुआ। अब जरा अमेरिका से भारत आ जाइए, modi जी भी आ जाएंगे, हालांकि गए तब भी कोई खास तामझाम यहां पर दिखा नहीं एयरपोर्ट पर, आएंगे तब पता नहीं किस तरह का तामझाम दिखे या ना दिखे। आजकल वैसे modi जी का पूरा लाव लश्कर के साथ में वो स्वागत दिखता नहीं है। modi जी का अब देखिए भारत में क्या हो रहा है, पकड़ मतलब ऐसा लग रहा है ढीली हो गई है। जो modi जी की एक पकड़ बनती थी कि कोई बोल नहीं सकता है, कोई चूं नहीं कर सकता है, अब जरा ये देखिए आप, ये एक वीडियो है जिसमें जयंत चौधरी मंच पर हैं और जयंत चौधरी के मंच पर पीछे योगी आदित्यनाथ के दो मंत्री बैठे हुए हैं, अनिल अग्रवाल हैं और इसके साथ में एक दूसरे मंत्री हैं अनिल कुमार और एक अग्रवाल साहब, दो मंत्री हैं। और ये दोनों मंत्री जो है वो बोलते रहे बोलते रहे, बहसबाजी चलती रही और ये दोनों चुप नहीं हुए। ये आर एल डी के कोटे से ही मंत्री हैं, मतलब योगी आदित्यनाथ की सरकार में मंत्री जरूर हैं, अनिल कुमार हैं और दूसरे BJP के राज्य राज्य मंत्री हैं कपिल देव अग्रवाल। तो ये दो मंत्री हैं, एक आर एल डी के कोटे से अनिल कुमार और BJP के कोटे से कपिल देव अग्रवाल। और ये दोनों जो है वो चुप नहीं हुए और बाद में ये हुआ कि जगह बदलनी पड़ गई। सुनिए जरा।
वो जैसे जैसे अब दबाव बनता जा रहा है, अर्थव्यवस्था में परिवर्तन हो रहे हैं, उनको नए काम करने पड़ रहे हैं, तो जो नई पीढ़ियां हैं उनको इस नई विद्या से हम जोड़ पाए। उनके अंदर उत्सुकता है, सीखना चाहते हैं। नई पीढ़ी को यह भी समझ में आ रहा है कि ना तो वो खेती करना चाहते हैं, ना खेती उस हिसाब से बच रही, ना खेती में वो फायदा दिखता है। सरकार सरकारी क्षेत्र में कितना ही प्रयास कर ले, कितनी ही पारदर्शिता और ईमानदारी से भर्ती प्रक्रिया का अनुपालन हो, चंद ही नौकरियां लोगों को मिल रही हैं। हर एक आदमी बड़े पैमाने पे अपना व्यापार नहीं बना सकता, उसके लिए भी पूंजी की जरूरत है। तो अलग अलग स्तर पे प्रयास हो रहे हैं। एक तो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना है जो बहुत महत्वाकांक्षी योजना है। वह एक, एक गांव के उस पुराने काम, पुश्तैनी काम को विश्व पटल पर प्रतिस्पर्धा के लिए तैयार करने की एक सोच है, जो कभी चौधरी चरण सिंह जी की इच्छा थी, वो कुटीर उद्योग की बात करते थे। आज एक उद्यम की तरह गांव के।
जयंत चौधरी का प्रोग्राम था, जयंत चौधरी के प्रोग्राम का ये पोस्टर भी आप देख लीजिए। जयंत चौधरी के प्रोग्राम में इन दोनों मंत्रियों को भी बुलाया गया था। अनिल कुमार जो है वो जयंत चौधरी के नेता हैं और उनको एक मंत्रालय है, लेकिन उनको पहले जो है तस्वीर में पोस्टर में रखा गया है और कपिल देव अग्रवाल को पीछे जो है दूसरे पोस्टर में रखा गया है, जबकि उनके पास में दो मंत्रालय हैं। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह की खींचतान जो है वो चल रही है और ये खींचतान जो है वो हमें दिखाई दे रही कहां पर? भारत के अंदर। भारत में भी अब modi जी का वो जलवा नहीं दिखता है, वो पकड़ नहीं दिखती है, वो करिश्मा, वो मैजिक, वो चीजें, वो बातें अब सब खत्म।
ऐसा ही विदेश में हो रहा है, ऐसा ही यहां पर हो रहा है। और विदेश में जिस तरीके से modi जी का ऐसा लगता है कि बीच बीच में ले जा करके एक इवेंट जरूर क्रिएट कराया जाता है। अभी भी जो है वो इवेंट के नाम पर खूब जो है वहां पर भव्य तस्वीर पेश की जा रही है, लेकिन ये नहीं बताया जा रहा कि modi जी वहां पर क्या क्या लेकर के आ रहे हैं वहां से, इस पर कोई सवाल जवाब नहीं हो रहा है। तो बहरहाल दो तस्वीरें मैंने आपके सामने रखी हैं, एक अमेरिका की तस्वीर है और एक भारत की तस्वीर है। आप बताइए कि क्या वाकई अब नरेंद्र modi की पकड़ ढीली हो रही है? क्या नरेंद्र modi अपने संगठन पर, अपने आप पर, अपनी इमेज पर क्या काबू नहीं कर पा रहे हैं अब? बड़ा सवाल ये है। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।